जैन्वरी 2020 इंडियन स्मार्टफोन मार्केट के लिए एक बहुत ही बड़ा मंद होने वाला है क्योंकि जैन्वरी 2020 में बहुत सारे स्मार्टफोन इंडिया में लॉंच होने वाले हैं जिनमें कोई फ्लेक्शिप स्मार्टफोन तो नहीं होगा लेकिन इसमें लाइट फ्लेक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को अन करें था, क्याने वाली सारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचें January के महने में जो इस स्मार्टफोन सबसे पहला इंडिया में लांच होगा वो है Vivo S1 Pro Vivo S1 Pro इंडिया में लांच होने वाला है 4th January को और ये एक मिदर इंच स्मार्टफोन होगा जिसमें हमें देखने मिलेगा 6.38 इंच Full HD Plus Super AMOLED डिस्प्ले, 4500 mAh की बैटरी जो 18W Fast Charge भी सपोर्ट करेगा ये स्मार्टफोन चलेगा Snapdragon 665 प्रोसेसर में जिसमें हमें देखने मिलेगा 8GB RAM with 128GB Internal Storage Camera Department की बात करेगा तो इसमें हमें देखने मिलेगा Quad Rare Camera Setup जिसमें होगा 48MP का Main Sensor, 8MP का Ultra Wide Angle Sensor, 2MP का Depth Sensor और 2MP का Macro Sensor और Selfie Clays में हमें देखने मिलेगा 32MP का Front Facing Camera Vivo S1 Pro आएगा In Display Fingerprint Sensor के साथ और हो सकता है ये स्मार्टफोन हमें देखने मिले 15-18,000 के Price Range में Finally Honor ने Announce कर दिया है Officially कि वो इंडिया में January में अपना स्मार्टफोन Honor 9X लाँच करने वाला है Honor 9X इंडिया में लाँच हो सकता है January 2nd ये 3rd week में और ये एक mid-range स्मार्टफोन है जिसमें हमें देखने मिलेगा 6.59-inch Full HD Plus Display, 4000 mAh की बैटरी, ये स्मार्टफोन चलेगा Kirin 710F प्रोसेसर में Honor 9X का जो Chinese version था उसमें हमें देखने मिलता है Kirin 810 प्रोसेसर लेकिन बहुत possibilities है कि ये इंडिया में जब launch होगा तो ये आयेगा Kirin 710F प्रोसेसर के साथ जिसमें हमें देखने मिलेगा up to 6GB RAM और up to 128GB internal storage Camera Department की बात करें तो इसमें हमें देखने मिलेगा Dual Rare Camera जिसमें होगा 48MP का Main Sensor और एक 2MP का Depth Sensor और Selfie कले इसमें हमें देखने मिलेगा 16MP का Pop-Up Selfie Camera Honor 9X आता है Side Mounted Fingerprint Sensor के साथ और इसकी इंडिया में स्टार्टिंग प्राइस हो सकती है 12,000 के आस-पास Samsung भी अपने दो नए A-Series के स्मार्टफोन January में लाँच करने वाला है और ये दोनों ही स्मार्टफोन January के मिड में इंडिया में लाँच हो सकते है जिसमें से जो पेला स्मार्टफोन है वो है Samsung Galaxy A51 Samsung Galaxy A51 एक mid-range स्मार्टफोन है जिसमें हमें देखने मिलता है 6.5-inch Full HD Plus Super AMOLED डिस्प्ले जो Infinity-O डिस्प्ले के साथ आता है जिसका मतलब इसमें हमें देखने मिलेगा Centralized Punch-hole डिस्प्ले ये स्मार्टफोन आता है 4000 mAh बैटरी के साथ जो 15W Fast Charge भी सपोर्ट करता है Galaxy A51 आता है Exynos 9611 प्रोसेसर के साथ जिसमें हमें देखने मिलता है up to 8GB RAM और up to 128GB internal storage Camera Department की बात करें तो इसमें हमें देखने मिलेगा Quad Rare Camera Setup जिसमें होगा 48MP का Main Sensor, 12MP का Ultra Wide Angle Sensor, 5MP का Depth Sensor और 5MP का Macro Sensor वसलिक जिसमें हमें देखने मिलेगा 32MP का Punch-hole Display Camera जैसे हमने Samsung Galaxy Note 10 में देखा था Samsung Galaxy A51 आता है in display fingerprint sensor के साथ और हो सकता है इसकी इंडिया में starting price हो 25,000 के आस-पास और जो Samsung अपना दूसरा mid-range smartphone इंडिया में launch करने वाला है January में वो है Samsung Galaxy A71 Samsung Galaxy A71 भी एक mid-range smartphone है लेकिन यह थोड़ा अपर mid-range smartphone है जिसमें हमें देखने मिलेगा 6.7-inch Full HD Plus Infinity Ode Super AMOLED डिस्पले 4500 mAh की बैटरी जो 25W Fast Charge भी सपोर्ट करता है यह smartphone चलता है Snapdragon 730 प्रोसेसर में जिसमें हमें देखने मिलता है अप्टो 8GB RAM और अप्टो 128GB internal storage डिपार्टमेंट की बात करें तो इसमें भी दिया गया है quad dryer camera setup जिसमें है 64MP का main sensor, 12MP का ultra wide angle sensor, 5MP का depth sensor और 5MP का macro sensor और selfie case में दिया गया है 32MP का punch hole display selfie camera Samsung Galaxy A71 भी आता है in display fingerprint sensor के साथ और इसकी starting price इंडिया में हो सकती है 30,000 के आसपास January के मेरे में OPPO भी पीचे नहीं रहेगा, OPPO भी अपना एक नया smartphone launch करने वाला है अपने F-series में और वो smartphone होगा OPPO F-15, OPPO F-15 की वैसे तो कोई leaks अब तक available नहीं हुई है और इसकी कोई design भी अब तक leak नहीं हुई है लेकिन ऐसी भी rumors आ रही है कि OPPO F-15 में हमें कोई pop-up selfie camera देखने नहीं मिलेगा इसमें हमें देखने मिलेगा punch hole display camera और यह smartphone आएगा super amulet display के साथ जिसका मतलब यह है कि इसमें हमें देखने मिलेगा in display fingerprint sensor वैसे अब तक कि OPPO के F-series में in display fingerprint sensor नहीं आया है फिलाल तो OPPO F-15 की इतनी ही information available है लेकिन जैसे ही इसी दता information available होती है हम आपको भी update कर देंगे January के 4th week में Realme भी अपने दो नए smartphone को launch करने वाला है जिसके नाम है Realme 5i और Realme C3 यह दोनों ही smartphone lower mid range smartphone होंगे जिसमें हमें देखने मिलेगा बहुत ही average सा specifications Realme C3 successor होगा Realme C2 का और Realme 5i जो होगा वो एक downcredit version होगा Realme 5S का Realme C3 की इंडिया में starting price हो सकती है 6000 के आसपास और Realme 5i की इंडिया में starting price हो सकती है 8000 के आसपास January के end तक Samsung अपने दो नए light flagship smartphone इंडिया में launch करने वाला है जिसके नाम है Samsung Galaxy Note 10 Lite और Samsung Galaxy S10 Lite Samsung Galaxy Note 10 Lite में हमें देखने मिलेगा 6.7 inch Full HD Plus Super AMOLED डिस्प्ले जो Centralized Spongehole डिस्प्ले के साथ आएगा और जिसमें हमें in-display fingerprint sensor भी देखने मिलेगा यह smartphone आएगा 4500 mAh बैटरी के साथ जो 25W fast charge भी support करेगा Samsung Galaxy Note 10 Lite आएगा Exynos 9810 processor के साथ जिसमें हमें देखने मिलेगा up to 8GB RAM और up to 128GB internal storage camera department की बात करेगा तोसमें हमें देखने मिलेगा triple rear camera setup जिसमें है 12MP का main sensor, 12MP का telephoto lens और 12MP का ultra wide angle sensor और selfie case में हमें देखने मिलेगा 32MP का पंचोल display camera Samsung Galaxy Note 10 Lite आएगा S Pen के साथ और इसकी इंडिया में starting price हो सकती है 40,000 के आसपास Samsung India में Note 10 Lite के साथ साथ Samsung Galaxy S10 Lite भी launch कर सकता है जिसमें हमें देखने मिलेगा 6.7 inch Full HD Plus Super AMOLED डिस्प्ले जो Infinity-O डिस्प्ले के साथ आएगा S10 Lite में हमें देखने मिलेगा 4500 mAh की बैटरी जो 45W Fast Charge भी सपोर्ट करेगा ये स्मार्टफोन चलेगा Snapdragon 855 प्रोसेसर पर जिसमें हमें देखने मिलेगा 8GB RAM with 128GB internal storage Camera Department की बात करेगा तो इसमें हमें देखने मिलेगा Triple Rare Camera जिसमें होगा 48MP का Main Sensor, 12MP का Ultra Wide Angle Sensor और 5MP का Depth Sensor सकती है 30,000 के आसपास January के end तक Xiaomi भी अपना एक नया स्मार्टफोन इंडिया में लांच कर सकता है जिसका नाम है Xiaomi Mi Note 10 Xiaomi Mi Note 10 वोई स्मार्टफोन है जो चाइना में लांच हुआ था Xiaomi CC9 Pro के नाम से जिसकी हमने unboxing भी की है और जिसकी giveaway भी चल रही है जिसमें आप participate कर सकते है और जीच सकते है Xiaomi CC9 Pro स्मार्टफोन जो है वर्ल्ड का first 108MP वाला स्मार्टफोन Xiaomi Mi Note 10 वोल्ड का first स्मार्टफोन है जिसमें हमें देखने मिलता है 108MP का कैमरा और यह स्मार्टफोन आता है Panta Rare कैमरा सेटटप के साथ जिसका मतलब है इसमें हमें देखने मिलेगा 5 camera back के तरफ यह स्मार्टफोन में हमें देखने मिलेगा 6.47 इंच Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले जो एक भी participate कीजिए क्या पता यह स्मार्टफोन आपका ही हो जाए January के end तक Xiaomi अपना एक और स्मार्टफोन इंडिया में लांच कर सकता है जिसका नाम है Redmi K30 Redmi K30 की बहुत कम chances है कि यह इंडिया में लांच हो जाए January end तक लेकिन फिर भी इसकी उमीद है कि यह स्मार्टफोन January end तक इंडिया में लांच हो जाए Redmi K30, Redmi K20 का successor है और इसमें हमें देखने मिलता है Dual Punchhole Selfie Camera Redmi K30 का 4G variant ही इंडिया में लांच हो सकता है 5G variant तो लांच नहीं होगा क्योंकि इंडिया में 5G का network ही अवेलेबल नहीं है Redmi K30 World का first smartphone है जो आता है Sony IMX686 sensor के साथ जो एक 64MP sensor है और यह smartphone में हमें देखने मिलेगा Quad Rare Camera Setup Redmi K30 4G variant आता है Snapdragon 730G processor के साथ और इसमें हमें देखने मिलता है Side Mounted Fingerprint Sensor इस phone की unboxing video भी हमारे चैनल में available है जादा information के लिए आप यह आला वीडियो देख सकते है चलिए बात करते है उस smartphone की जिसका इंतजार बहुत सारे लोग कर रहे है और यह smartphone है Realme का पहला 5G smartphone Realme अपना पहला 5G smartphone Realme X50 5G launch करने वाला है चाइना में 7th January को और यह smartphone की बहुत chances है कि यह smartphone January end तक इंडिया में launch हो जाए क्योंकि मादव शेट ने officially announce किया था कि Realme वो पहला smartphone brand होगा जो इंडिया में पहला 5G smartphone launch करेगा और Realme का एक ही smartphone है जो 5G है वो है Realme X50 5G smartphone Realme X50 5G में हमें देखने मिलेगा 6.6-inch Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले 4000 mAh की बैटरी जो 30 Watt Vox Super Charge 4.0 भी सपोर्ट करेगा यह smartphone चलेगा Snapdragon 765G processor के साथ जो एक 5G processor है जिसमें हमें देखने मिलेगा up to 12 GB RAM और up to 128 GB internal storage Realme X50 5G में हमें देखने मिलेगा quad rare camera setup जिसमें हमें देखने मिल सकता है 64MP main sensor, 13MP telephoto lens, 8MP ultra wide angle sensor और 2MP depth sensor और selfie के इसमें हमें देखने मिल सकता है 16MP front facing camera यह smartphone आएगा in display fingerprint sensor के साथ और इसकी starting price हो सकती है 30,000 के आसपास तो यही थे वो smartphones जो इंडिया में January के महने में launch होने वाला है आपको इन smartphones में सब कौन साथ smartphone सबसादा पसंद आया है और आप कौन से smartphone के लिए wait करेंगे जिसे आप खरीदना चाहेंगे निचे comment में जरूर बताए तो आची वीडियो में बस इतना ही यह वीडियो गर आपको पसंद आये तो लाइक जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में